खबर रिवाजिले से हैं जहां पुलिस के कारणा में आए दिन देखने को मिलते हैं कभी जूठे मामलों में फसा कर लोगों को प्रताडित किया जाता है तो कभी वास्तविक पीडित से पैसों की मांग की जाती है हाला की कई घूस को रिस्वत लेते रंगे हाथ गिरफतार हो चुके हैं इसके बाब जूत पुलिस विभाग के आला अधिकारी अपने रवईये पर सुधार नहीं ला रहे हैं ऐसा लग रहा है कि रिवाग जिले में पुलिस विभाग को लूट और जूठे मामले दर्च करने की छूट सरकार ने दे रखी है ताजा मामला चोरहटा थाना छेत्र का है जहां से पुलिस सधिक्षक कार्याले पहुचे पीडित ने गंभीर आरोप लगाए हैं पीडित अच्छे लाल साकेत निवासी बहुरी बात ने बताया कि वह 10 अक्टूबर को सिकायत करने चोरहटा थाना गया था जिसके साथ आरोपी, गोधन प्रजापती, मुल्लू प्रजापती, कामता प्रजापती, उस्पेन पांडे और तीन अन्य लोगों ने घर में घुच कर मार पीट की थी पीडित अपनी बहु के साथ थाना पहुच कर सिकायत दर्ज कराने की कोशिस की, लेकिन पुलिस कर्मियों ने सिकायत दर्ज नहीं की, बलकि FIR दर्ज करने के बखले 10.000 रुपै की मांग की पीडित ने जब रुपै देने से इंकार कर दिया तो उससे गाली गलोच करने लगे और विरोध करने पर मार पीट की पीडित ने बताया कि उसके घर में घुचकर मार पीट करने वालों के दो पहिया वाहन और चपले भी छूटी है इसके बाब जूद पुलिस आरोपियों के खिलाफ कारेवाही नहीं कर रही है पीडित ने पुलिस अधिक्षक कारेया ने पहुच कर सही बयान दे कर वस्तु इस्तिती की जानकारी लेते हुए अपराधियों के विरुध मामला दर्च कर कारेवाही करने की मांग की है सब्सक्राइब के मारा फाड़ी ने तहमा लड़का उठा भाग दें भाई के अलावा होई गया साहब गीरे पड़े तो उनके चोड़ तो लगिन गए यह वत तो सत्थ है और के जिन्के जो आपको मारे हुआ है जिसोफ पहली विवात हुआ है को विवात चलता scrutiny कि लिए हम जानी तों कि डारुपीन मुखभाद खायरा माम भामा दारुपी है पाये अमएरे नातिसे जीश्वाद बश्य कहां रहते हैं लोग आपको आपके प्रिश्य कहां रहते अब आदमी इन्ठे है यह नहीं नहीं आगाओं जनते नहीं हैं कब हुआ इस पी आपस में हैं हमारा च्छलाज साकेत तहां के रहने वाले बहुरी बांद जिलारीवा मदपर्देश पोस्ट आपिस बहुरी बांद इतने सुन्दर सुन्दर के नहनाएं दुलहन के रूप में चारचांद लगाएं प्यार के रिष्टे को और गहर बनाएं समदड़िया आभुषण का चादु है छाएं समदड़िया आभुषण समदड़िया आभुषण